अगर कोई उदास है तो उससे दूर नहीं होना चाहिए, उसके पास तो और बैठना चाहिए, उसके साथ तो और बैठना चाहिए। इससे बड़ी तो कोई सेवा नहीं होती है।
हम्म,
हम सब कितनी सेवा करते हैं, हम गुरुद्वारे जाते हैं, हम सिर्फ खड़े होकर औरों की चप्पल ही उठा लेते हैं। हम उस समय तो नहीं सोचते कि हम किसी और की चप्पल क्यों उठाएं, किसी और का जूता क्यों साफ करें। हम चप्पल जूते उठाते हैं, हम किसी को पैर धोने में मदद करते हैं, हम किसी के बर्तन धोते हैं, हम किसी के लिए खाना बनाते हैं, हम किसी को लंगर परोसते हैं। ये सब सेवा है। और कोई दुखी है, उदास है, उससे दूर हो जाएंगे। उसके पास तो और बैठना चाहिए, उसके साथ तो और जीना चाहिए, उसके साथ तो और कम काम करना चाहिए। अपनी खुशी उसको देकर उसको ठीक करना, उसकी उदासी लेकर खुद नहीं उदास हो जाना। It is a choice who will influence who.
हम्म।
किसकी एनर्जी का प्रभाव किस पर पड़ेगा, ये चॉइस है।
क्योंकि आप पेशे के तौर पे इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर हैं, एनर्जी की बात करते हैं, आप साइंटिफिक बातें करते हैं। You really believe कि एक इंसान और दूसरे इंसान के बीच जो रेज चलती हैं, किसी की ऑरे में एंटर हो जाना, और रियली कोई चीज़ है ऐसे, या ये सब मिथ है?
हमें बिलीव करने की ज़रूरत नहीं है, हमें खुद अपना अनुभव चेक करना है। क्या कभी आपने ऐसा एक्सपीरियंस किया कि आपका मूड थोड़ा सा लो था, आपका मन परेशान था और आप किसी से मिले, फ्रेंड्स, फैमिली, और थोड़ी देर के बाद आपका मूड बेटर हुआ? क्या आपने कभी ये एक्सपीरियंस किया?
यस।
ये किया आपने एक्सपीरियंस किया? आपने ये भी एक्सपीरियंस किया कि कभी आपका मूड बिल्कुल ठीक था लेकिन आप किसी से मिले और थोड़ी देर बैठे और आपने फिर बोला मेरा मूड ही अच्छा नहीं है अभी उनको मिलने के बाद, ऐसा एक्सपीरियंस किया?
हम्म। बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
तो ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं है, ये हमारे जीवन के सारा दिन के एक्सपीरियंसेस हैं। तो क्या हुआ, आप जिसके संग में बैठे उसके संग की जो एनर्जी है उसका असर आप पर हुआ।
हम्म,
तो कभी-कभी हमें किसी से बहुत अच्छी वाली एनर्जी मिल जाती है, कभी-कभी किसी से थोड़ी सी लोअर वाली एनर्जी मिलती है। इसलिए कहा जाता है संग का रंग, इसीलिए कहा जाता है सत्संग तारे, कुसंग डुबोए।
हम्म।
संग का रंग लगता है, तो संग का तो रंग लगता है ना।
और दूसरी तरफ आप ये भी कहती हैं, बहुत से और लोग भी ये कहते हैं कि जो कांस्टेंट स्टेट है माइंड की, ब्लिस है, और ब्लिस ही खुशी है, चेंज नहीं होती। फिर दूसरे के आने से, नेगेटिव पर्सनैलिटी के आने से, पॉजिटिव पर्सनैलिटी के जाने से ये उदासी और खुशी के बादल क्यों आते जाते रहते
हाँ, तो दो लोग जब मिलते हैं, अभी हम दो लोग मिल रहे हैं, अगर आप हंड्रेड के ऊपर है फ्रीक्वेंसी पे, लेट्स से इधर है, और मेरे मन की स्थिति बहुत लो है, तो मैं लेट्स से ट्वेंटी पर आई और आप हंड्रेड पर है।
हैं? हम्म,
अब आप इतने ऊंचे बैठे हैं, मतलब आपका इम्यूनिटी सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि आपको मेरी इन्फेक्शन कैच नहीं होने वाली, नहीं होगी, क्योंकि आपका इमोशनल इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग है।
हम्म हम्म।
जैसे आप किसी फिजिकल बीमार से मिले या आप हॉस्पिटल भी चले जाएं जहाँ इतने लोग बीमार हैं, लेकिन आपका फिजिकल इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग है तो आप कोई बीमारी लेके थोड़ी घर आ जाएंगे। लेकिन अगर आपका फिजिकल इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है तो फिर तो आप किसी का खांसी जुकाम लेकर घर आ ही जाएंगे।
हम्म।
तो it is not that everybody catches it, it just depends कि हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कहाँ है। तो अगर आप किसी उदास से मिलें लेकिन आप बहुत खुश हैं, तो आप उदासी कैच करके नहीं आएंगे, लेकिन आप उनको खुश करके आ जाएंगे। मतलब उनकी बीमारी लेकर नहीं आएंगे, उनको भी सेहत देकर आ जाएंगे। But it all depends on आप कहाँ पर हैं।
शिवानी जी, एक धारणा बन चुकी है कि आम तौर पे जो अमीर लोग हैं वो खुश नहीं रहते, उनको नींद नहीं आती, वो रात को इधर उधर करवटें बदलते रहते हैं और जब जब माया आई तब तब भी पीस ऑफ माइंड गया, माया तो नागनी है। कई तो ये भी प्रीच करते हैं कि इसको छोड़ो, लेकिन संसार में कितने लोग हैं जो माया को इकट्ठी करने में लगे हुए हैं, कई लोगों ने कर भी ली, लेकिन खुशी और धन का आपस में जो संबंध है, है कोई? आप मानती हैं?
धन को माया नहीं कहते।
अच्छा।
धन माया नहीं है। धन तो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। धन कमाना है, परिवार संभालना है, परिवार के लिए बड़ा मकान बनाना है, तीन गाड़ियां लेनी है, चार लोग हैं आपके घर में, इट्स एब्सोल्युटली फाइन। धन माया नहीं है। माया मतलब मेरी कमजोरियां, मेरे विकार, मेरा गलत सोचने का तरीका।
हम्म,
जिसके पास धन है वो खुश नहीं होगा, ये तो बहुत गलत मान्यता है।
हम्म,
जिसके पास धन है उसको रात को नींद नहीं आएगी, ये तो बहुत गलत मान्यता है, ये तो सच नहीं है। तो इट्स नॉट कि those who are rich are not happy, no. It's not that to be happy you have to not be rich, no. You can be rich and happy. Important is there two different aspects of your life और आपको दोनों का ध्यान रखना होगा। एक सिर्फ छोटा सा ध्यान कि जब धन कमा रहे हैं तो धन साफ होना चाहिए, धन दुआओं के साथ आना चाहिए।
हम्म,
अगर मैंने किसी के साथ थोड़ा सा भी कुछ भी धन कमाते हुए कुछ भी थोड़ा भी गलत व्यवहार, गलत काम, छोटा धोखा, बड़ा नहीं छोटा भी, तो मैंने धन कमाया लेकिन धन के साथ उनका दर्द भी कमा लिया, दुआओं की ऑपोजिट एनर्जी, फिर वो धन मेरे घर खुशी नहीं लेके आ सकता, वो दर्द लेकर आया है, क्योंकि किसी और का दर्द लगा हुआ है ना उस धन के अंदर।
हम्म।
तो धन दुआओं के साथ आना चाहिए, तो फिर हमारे घर धन और खुशी दोनों आ जाएंगे।
शिवानी ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪਸ ਨੇ इनके बारे में ज़रूर बताइए, क्योंकि बहुत से लोगों के रिलेशनशिप जो हैं वो बहुत टेंस हो गए हैं, टूट रहे हैं। रिलेशनशिप को स्मूथ चलाने में ये भी एक कला बन गई है अब। आ, लेकिन आप क्या कहती हैं, do you believe in law of attraction?
क्योंकि हमने रिश्तों को सोचा हम एक दूसरे से कैसे बात करते हैं, रिश्तों में हम एक दूसरे के लिए क्या करते हैं, you know, एक हस्बैंड एंड वाइफ एक दूसरे के लिए क्या-क्या करते हैं, एक पेरेंट एंड चाइल्ड एक दूसरे के लिए क्या-क्या करते हैं, leave alone extended family, friends, वो तो फिर बहुत सारे और रिश्ते। लेकिन हमने सोचा रिश्ते मतलब जिसमें दो लोग एक दूसरे के लिए क्या-क्या करते हैं। लेकिन रिश्ते सिर्फ क्या हम बोलते हैं और क्या हम करते हैं वो नहीं होता है। रिश्ते हैं हम एक दूसरे के लिए क्या सोचते हैं। मैं आपके लिए यहाँ बैठकर जो सोच रही हूँ वो आप तक पहुँचेगा, आप जो मेरे लिए सोच रहे हैं वो मेरे तक पहुँचेगा।
रियली?
100%।
आपको पता है मैं क्या सोच रहा हूँ आपके बारे में?
नहीं, मुझे पता होने की ज़रूरत नहीं है कि आप क्या प- सोच रहे हैं मेरे बारे में, लेकिन आपकी एनर्जी मेरे पास आएगी। I will not pin point कि अभी आप सोच रहे हैं ये बहन ऐसी है, ये ऐसे, ऐसा नहीं, लेकिन आप मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, जैसे आप मेरे लिए क्या बोल रहे हैं वो तो मुझे क्लियरली समझ में आ रहा है ना।
hmm, हम्म, हम्म,
लेकिन कई बार हम किसी के लिए बहुत अच्छा बोलते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है हम उनके लिए उतना अच्छा सोचते हैं।
वो भी आप तक पहुंचता है।
लेकिन पहुंचना ही है, because this three energy which is radiating to you, thought energy, sound energy and action की एनर्जी।
हम्म,
तीन चीज़ें हैं जो मेरे से आपकी तरफ जा रही हैं अभी।
हम्म,
लेकिन हमने ध्यान किस पर रखा? बोलना सही है, करना सही है, सोचना तो हमने सोचा वो तो किसी को दिखने नहीं वाला है। तो अगर मुझे आपकी कोई बात बुरी लग गई तो मैं अंदर से आपके लिए गलत सोचती जाती हूँ, ऐसा कह दिया, ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया, लेकिन मैं बाहर से कहती हूँ आपसे मिलकर तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने आपको दो ऑपोजिट एनर्जी दी है, सोचा कुछ और, बोला कुछ और। तो मेरा रिश्ते की जो फाउंडेशन है वो मजबूत पे नहीं खड़ी हो रही, क्योंकि अंदर जो फाउंडेशन है उसमें अलग एनर्जी है और शब्द और व्यवहार तो बहुत एक्यूरेट है। अगर आप देखें, सिर्फ अपने जीवन को रिफ्लेक्ट कीजिएगा, 30 साल पहले, 10 साल पहले और आज। 30 साल पहले आपके घर मेहमान आते तो जीवन कितना सिंपल होता कि हम आपस में मिलके खिचड़ी भी बना लेते ना, तो बहुत प्यार से खाते।
हम्म,
होता कि नहीं होता ऐसे?
अब वो बात नहीं।
अब वो नहीं रही। अभी तो एक लंबा चाहिए पूरा मेन्यू, पहले क्या खाना है, फिर क्या बनाना है, 5 चीज़ें, फिर डेजर्ट के, विच डजंट मीन कि उसमें कुछ गलत है। इट्स जस्ट दैट फोकस इतना ज़्यादा सिर्फ बाहर की चीज़ों पर हो गया। पहले एक छोटे से मकान में 8 लोग भी अगर रहते ना तो कहीं भी घुस के रह जाते, रात को छतों पे सो जाते, लेकिन आपस में कितनी यूनिटी। अभी हर एक के पास अलग-अलग कमरा है, लेकिन फिर भी वो बॉन्डिंग नहीं हो रही है, which means बाहर परफेक्शन बहुत ज़्यादा फोकस हो रही है, लेकिन अंदर एक दूसरे के लिए कैसा सोचते हैं।
आप तो मेरे नज़दीक बैठे हैं, मैं जो सोचता हूँ आपके बारे में आपको पता चल जाएगा एनर्जी कैसी है, ये कितनी दूर जा सकती है।
हाँ जी, हाँ जी।
किसी के बारे में ये सोच रहा हूँ जो वैंकूवर बैठा है।
आप यहाँ से आप यहाँ से आप यहाँ से आपके जो मम्मी पापा India में बैठे हैं ना, उनके लिए क्या सोचते हैं उसके आधार पर आपका रिश्ता बनता है उनके साथ।
So do you believe in telepathy?
It's not just telepathy, how is your relationship? आपका आपकी मम्मी के साथ रिश्ता क्यों अच्छा है? क्यों एक माँ और बच्चे का रिश्ता सुंदर होता है? माँ को आपके देश में होने की ज़रूरत नहीं है, आपके घर में भी नहीं रहती है वो, लेकिन वो जहाँ रहती है उसकी हर सोच आपके लिए कैसी है?
हम्म।
कैसी है उसकी सोच? आप कैच नहीं कर रहे उसकी सोच कोई अभी, आपको नहीं एक एक चीज़ पता चल रही मेरी मम्मी ये सोच रही है, लेकिन आपकी मम्मी की सोच आपके लिए क्या है? आपका ध्यान, आपके लिए प्यार, आपके लिए दुआएं, वो आपके लिए गलत सोच ही नहीं सकती।
सो एक घर में रहने वाले पति पत्नी जो एक दूसरे के बारे में सोचते हैं, कोई पति अपनी पत्नी के बारे में बुरा सोचता रहता है, उसको पता चल जाता है,
हम्म, हम्म, हम्म। पता नहीं चलता, लेकिन वो नेगेटिव एनर्जी तो पहुंचती है ना।
उससे क्या होता है?
उससे अगर मैं आपके लिए यहाँ नेगेटिव सोचूं और अगर आपने ध्यान नहीं रखा, आप थोड़ी देर के बाद मेरे लिए गलत सोचना शुरू कर देंगे और आपको अपने आप से मेरे लिए बारे में कुछ ना कुछ गलत लगने लग जाएगा,
हम्म। सो उससे रिलेशनशिप बिगड़ जाएगा,
बिगड़ जाएगा, सिंपल है।
हम्म।
लेकिन अगर मैं आपके लिए अभी अच्छा नहीं सोच रही और मैं आपसे अच्छा व्यवहार भी नहीं कर रही, लेकिन आप अपना ध्यान रखकर मेरे लिए फिर भी अच्छा सोच रहे हैं, आप मुझे अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि यार ये दर्द में है, इसका मूड खराब है, इसलिए इसने ऐसा बोल दिया, कोई बात नहीं, आपको बुरा नहीं लगा, आपने मेरे लिए अच्छा सोचा ना, थोड़ी देर में मैं आपके लिए अच्छा सोचना शुरू कर दूँ।
अपने
ये तो कोई भी करके देखे सारा दिन, ये तो हम सारा दिन के एक्सपेरिमेंट्स हैं ना अपने। तो आप खुद भी करते, आप खुद आज घर जाके चेक कर लीजिएगा, आपको खुद पता चलेगा।
आप एक्सपेरिमेंट करते रहते। सो जो लोग मुझे नफरत करते हैं, अगर मैं उनके बारे में अच्छा सोचने लगूं तो वो बदल जाएंगे,
हाँ, बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट।
वो तो समझेंगे ये तो कमज़ोर व्यक्ति है।
ये तो कोई कमज़ोर तो वो होता है जो अपने रिश्तों को निभा नहीं पाते, शक्तिशाली तो वो होते हैं जो सालों की गांठें पड़ी हुई रिश्तों को भी ठीक कर लें। कमज़ोर किसको कहेंगे?
हम्म,
जो झुक नहीं सकता वो कमज़ोर है, जो एडजस्ट नहीं कर सकता वो कमज़ोर है, जो सहन नहीं कर सकता, बात को अपने अंदर समा नहीं सकता, वो कमज़ोर है। शक्तिशाली तो कितनी बार भी झुक सकता है ना।
हम्म,
तो आप रिश्तों में कितना झुकने के लिए रेडी है, कितना एडजस्ट करने के लिए रेडी है।
हम्म।
लेकिन अगर ईगो इतनी होगी, स्टिफ इतने होंगे कि झुकेंगे ही नहीं, मैं क्यों उससे बात करूं, उसने मेरे से बात की।
प्रॉब्लम तो वहाँ से होती है ना शिवानी जी, एक साइड झुकती जाती है, झुकती जाती है, दूसरी साइड अकड़ती जाती है, अकड़ती जाती है, रिलेशनशिप टूट जाते हैं।
डिपेंड्स कि वो बाहर से झुक रहे हैं या अंदर से झुक रहे हैं। अगर मुझे आपके साथ एक घर में रहना है, आप अपने अनुसार व्यवहार करते जा रहे हैं, मेरे पास कोई चॉइस नहीं है, मजबूरी मुझे आपके घर ही रहना है।
हम्म।
तो मैंने सोचा मैं एडजस्ट कर रही हूँ। कहाँ एडजस्ट कर रही हूँ? बाहर, क्योंकि मेरे पास ऑप्शन नहीं है उस घर को छोड़कर जाने की। लेकिन मैं अंदर से एडजस्ट नहीं कर रही, अंदर से तो मैं दुखी हूँ, परेशान हूँ, मुझे आपकी एक-एक बात बुरी लगती है, तो मैं झुकी नहीं। झुकना मतलब दूसरे के अकड़, ईगो, अहंकार, गलती को समझकर कि दूसरा तो बीमार है इसलिए ऐसा व्यवहार करता है। I have to understand that संस्कार।
अच्छा, ये क्या कारण क्या है, हमें बताइए कि जिन लोगों के बिना आप बच नहीं सकते थे, जो लोग आपकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा सहारा थे, जब उनसे रिश्ता टूट गया तो वही लोग बुरे लगने लगे, बर्दाश्त नहीं कर पाए, उन्हें लगा कि कैसे न कैसे इनसे दूर हो जाएं। ये क्यों होता है ऐसा?
जब मैं खुश नहीं खुद, जब मेरे अंदर सहन शक्ति नहीं, तो मुझे आपकी हर बात कैसी लगेगी?
हम्म,
एंड ये सिर्फ हमें रिश्तों में नहीं, हम अपने आप सिर्फ अपने को अभी देखिएगा। सपोज आज सुबह आपका मूड बहुत अच्छा है, आपके घर में कुछ बहुत अच्छी चीज़ हुई यहाँ स्टूडियो में आने से पहले, और आप एंटर हुए और किसी से एक बहुत बड़ी गलती हुई है, लेकिन आपका मूड बहुत अच्छा है, तो उस दिन आपकी सहन शक्ति,
हम्म।
आप उसको क्या कहेंगे? कोई बात नहीं, हाँ, कोई बात नहीं, कल ठीक कर लेना, कहेंगे ना। तो आपका रिश्ता उस दिन अच्छा है क्योंकि उस दिन आपका मूड अच्छा है। और अगले दिन आपके घर में कुछ हुआ, आप परेशान स्टूडियो में पहुंचे, सामने वाले से एक छोटी सी भी गलती हुई ना, आपकी उस दिन अपनी सहन शक्ति घटी हुई है, तो आप उसको डांट देंगे, रिश्ता बिगड़ गया। तो रिश्ता ऑल्सो डिपेंड्स ऑन मेरे अंदर की मन की स्थिति कैसी है।
कई लोगों ने आपकी बातें सुन के ऐसे ही दूसरे लोगों को सब सच सच बता दिया, मुआफ़ी मांग ली कि मुझे फॉरगिव कर दो। उन्होंने बातों तो सुन ली, लेकिन रियली फॉरगिव नहीं किया, रिश्ते में कड़वाहट और बढ़ गई।
फॉरगिवनेस मांगने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है लोगों को फॉरगिव करने की ताकत। क्षमा करना, हम किस, हम कोई नहीं है किसी को क्षमा करने वाले। अगर मैं आपकी कोई आज बात पकड़ के रख लूं कि मैं इनकी स्टूडियो गई, इन्होंने इस तरह से मेरे से बात की, मैं पकड़ लूंगी बात को, तो मैंने आपको क्षमा नहीं करना, मैंने अपने आप को क्षमा करना, नहीं तो मैंने एक साल पकड़ के रखनी है ये बात। और जितने साल मैंने पकड़ के रखनी है वो तंग आपको कम कर रही है, लेकिन मुझे तंग कितना कर रही है। So we forgive not for other people, we forgive for our benefit. कि बात को छोड़ो, कब तक पकड़ के रखेंगे उसको? दर्द आपको हो रहा है उस बात को पकड़ के रखने से, दूसरे को नहीं। अपने सुख के लिए अपने को क्षमा करो, दूसरे को नहीं। लेकिन ये सब कुछ अंदर मन में करना है।
हम्म।
रिजल्ट तब नहीं मिलता जब हम चीजें बाहर करते हैं। कि मैं आपको आकर बाहर कहूँ कोई बात नहीं भाई साहब, आपने जैसे भी मेरे से बात की कोई बात नहीं, आई फॉरगिव। लेकिन अंदर मैं बोलूँ की कैसे, एक तो मुझे बुलाया, ऊपर से मुझे ऐसा किया, अगली बार तो मैंने जाना भी नहीं। तो मेरी thought and words is different, then relationship will not be strong.
अच्छा, हमें कुछ टिप्स दे के जाइए, टूटे हुए रिश्ते हैं जो लोग सुन रहे हैं, उनके ठीक हो जाए।
सबसे पहले इंटेंशन कि मुझे एक प्यारा रिश्ता चाहिए।
हम्म,
दूसरा जिम्मेवारी कि मैं उस रिश्ते को प्यारा बनाऊं, ये नहीं कि इंतज़ार कि सामने वाला आके बनाएगा। और ये भी एक्सपेक्टेशन नहीं कि हम दोनों को कुछ करना पड़ेगा इस रिश्ते को ठीक करने के लिए। हमारे पास इतने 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 सारे लोगों के अनुभव हैं जो कभी सेंटर पे भी नहीं आए, मेडिटेशन भी नहीं सीखा, लेकिन सिर्फ रोज़ जब प्रोग्राम सुन रहे थे ना, अपनी सोच को बदला। जो लोग डिवोर्स तक पहुंचे हुए थे वो वापस आए। कोई मैजिक नहीं है इसमें, उन्होंने अपने ऊपर मेहनत की है, अपना जीवन जीने का तरीका सोच और नज़रिए से बदला है, रिश्ता बदल जाएगा। अगर मैं आपकी एक भी बात को सहन ही ना कर पाऊँ, अगर मुझे आपसे अपेक्षाएं इतनी हो और जब आप मेरी अपेक्षाएं पूरी ना कर पाएँ, तो मैंने कहा ना दुख तो नॉर्मल है, तो फिर मेरा आपके साथ रहना कितना मुश्किल होने वाला है, क्योंकि मैंने अपना ध्यान नहीं रखा तो मेरी अपेक्षाएं, एक्सपेक्टेशंस इतनी बढ़ गई।
हम्म।
Relationship is about accepting people. Relationship is not about expecting people to be my way. That's the one reason which is creating conflict. तो स्पिरिचुअल पावर क्या करती है? आपकी आत्मिक शक्ति को बढ़ाती है। मीन्स यू आर हैप्पी. अगर आप हैप्पी होंगे तो आप मुझे एक्सेप्ट कर पाएंगे। अगर आप हैप्पी ही नहीं तो आप एक्सपेक्ट करेंगे कि मैं बिल्कुल आपके अनुसार हूँ, वो होने वाला नहीं।
तो शिवानी जी, आजकल जो रिश्ते टूटने में एक बात है कि एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप बहुत होने लगे और एक पार्टी तो पूरी वफा कर रही है, दूसरी पार्टी जो है वो रिश्तों में इतनी करप्शन आ गई है, उनके दो दो तीन तीन रिश्ते बने हुए हैं। ये कैसे इम्पैक्ट कर रही है सोसाइटी को? आप उन लोगों को क्या कहना चाहें?
हमने सोचा एक रिश्ते से मुझे सुख नहीं मिल रहा, मुझे इस व्यक्ति से वो खुशी और प्यार नहीं मिल रहा जो मुझे चाहिए था रिश्ते में, तो मैंने किसी और के पास गए।
हम्म,
It's like a job, you know. एक जॉब में मुझे वो संतुष्टता नहीं मिली तो मैंने साल बाद दो साल बाद वो जॉब छोड़ दिया, फिर दूसरा जॉब, फिर वो छोड़ा, फिर तीसरा जॉब। पहले हम क्या करते थे, एक जॉब में जाते थे, रिटायरमेंट तक उसी जॉब में रहते थे।
हम्म,
देन वी चेंज्ड आवर संस्कार, हमने जल्दी जल्दी जॉब चेंज करने शुरू किए। सेम विद रिश्ते, पहले हम एक रिश्ते में जुड़ते थे और हमें कहा जाता था अर्थी अब इसी घर से उठेगी, तो रिश्ता ना कभी टूटता था और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का तो कोई क्वेश्चन ही नहीं था।
हम्म,
लेकिन फिर अब हमने सोचा इनसे मुझे प्यार नहीं मिल रहा, सम्मान नहीं मिल रहा, किसी और से मिल गया।
हम्म,
थोड़े टाइम के बाद मुझे लगा यहाँ भी नहीं अब मिल रहा, तो आपने कहा एक नहीं दो तीन, ये मतलब क्योंकि हमने सोचा उस रिश्ते में मुझे चाहिए, चाहिए, रिश्ते चाहने के लिए नहीं होते कि जहाँ मुझे चाहिए, रिश्ते प्यार और सम्मान देने के लिए होते हैं, मांगने के लिए नहीं होते हैं। और जो ये कर रहे हैं, जो आपने कहा, वो सिर्फ रिश्तों में धोखा नहीं दे रहे दूसरे को, वो सबसे पहले तो अपने आप को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि वो एक झूठ को ढूंढ रहे हैं दुनिया के अंदर कि मुझे इससे मिल जाए, इससे मिल जाए, इससे मिल जाए, और खुद अंदर अपनी जो ताकत है ना, वो इसमें घटती जाएगी।
हम्म, अच्छा।
ये घटती जाएगी अपनी ताकत, क्योंकि मांगने वाली लाइन में खड़े हुए हैं ना सारा दिन, आप मुझे दे दो, आप मुझे दे दो, आप मुझे दे दो। थोड़े साल के बाद बोलेंगे मुझे किससे मिलेगी वो प्यार और खुशी। अपनी खुशी घटती जाएगी। और ये कोई भी अपने अनुभव से अगर कोई ऐसे कोई रिश्ते में है तो अपने आप से पूछ ले, वो अंदर से खुश नहीं होगा।
हम्म।
रिश्ते में है, रिश्ते is not about physical needs, रिश्ते is about emotional comfort.
मैंने देखा कई लोग एक रिश्ता तोड़ देते हैं जहाँ से उन्हें प्यार नहीं मिलता, जो एक्सपेक्टेशन थी वो नहीं मिली, दूसरे रिश्ते कामयाब भी हो जाते
If it's a divorce you are saying, that's a different thing. जहाँ आपने सेपरेट हुए, we are talking about, you said extra marital affair, that's a different thing.
simultaneously. हम्म,
आप एक कॉन्स्टेंटली फियर में भी हैं, हमेशा तो डर बना रहने वाला है, आप होना ही है।
हम्म,
डाउट की एनर्जी भी आपको सामने से मिल रही है। You are surrounded by negative energies, fear, doubt, anxiety, managing, there is just too much complication. जब ऐसी नेगेटिव एनर्जीज आपके जीवन के दायरे में आ गई, आपकी आंतरिक खुशी बढ़ेगी कैसे इसके बाद? कांस्टेंट तो फियर तो सबसे पहले डोमिनेंट एनर्जी हो गई उस रिश्ते के अंदर।
हम्म,
आप हमेशा डरे ही में। तो इसमें और डिवोर्स में तो बहुत वो तो फर्क हो गया ना वो बात को। उसमें आपने एक रिश्ते को क्लोजर किया, फिर आपने एक नया रिश्ता शुरू किया, वो कंप्लीटली डिफरेंट बात है, और ये तो एक कंप्लीटली डिफरेंट बात है।
हम्म। आखिर में मैं एंगर की बात करना चाहता हूँ। गुस्सा बहुत लोगों में है।
हाँ जी।
हाँ, गुस्से के नतीजे के तौर पे बहुत सी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो गई। अब तो एंगर मैनेजमेंट की क्लासेस शुरू हो गई हैं, कोर्ट वाले भी यही कहते हैं, जज भी यही कहता है। तो गुस्से के बारे में आप क्या कहेंगी कि इसको कंट्रोल करने के लिए जो आपकी टेक्निक्स हैं वो कौन-कौन सी हैं और कैसे चलती हैं?
गुस्सा मतलब दुनिया मेरे अनुसार होनी चाहिए। The world should be my way, people should be my way. अगर लोग मेरे अनुसार हैं मैंने गुस्सा नहीं करना, लेकिन जब लोग मेरे अनुसार नहीं होंगे तो मैं बिलीव करती हूँ कि गुस्सा करना नॉर्मल है।
हम्म,
That's how the world thinks. तो इसलिए सारा दिन में अब लोग और सिचुएशंस तो मेरे अनुसार होती नहीं है, तो मैंने धीरे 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 एक सीन में, दो सीन में, दस सीन में गुस्सा करना शुरू कर दिया। धीरे धीरे बन गई वो आदत।
हम्म,
एक बार वो मेरा संस्कार बन गया। अब लोग कैसे भी हों, गुस्सा करना मेरी आदत बन गई है। लेकिन it's only a habit and it can change. सुबह सुबह अच्छी खुराक खाएं मन के लिए। आज हम मन के लिए कोई अच्छी खुराक नहीं खा रहे। थोड़े साल पहले जाइए, हर घर की सुबह की शुरुआत कैसे होती थी?
घर में सुबह सात्विकता होती थी, सत्संग होता था, गुरुद्वारे जाते थे, मंदिर जाते थे। एक सादगी और पवित्रता घर की सुबह में होती थी, जिससे मन की ताकत बढ़ती थी। That is like emotional nourishment. जैसे हम घर से सुबह निकलते थे तो हमारी माताजी 5 बादाम खिला दे हमारे को, खिलाते थे ना कि कुछ नहीं खाया ना बच्चे ने, चलो 5 बादाम खा के घर से जाओ।
हम्म,
खुराक, क्योंकि अगर कुछ भी ठीक से खा के नहीं जाएंगे तो शरीर कमज़ोर हो जाएगा। आज सुबह की शुरुआत कैसी है? सुबह उठते ही अखबार, सुबह उठते ही न्यूज़ चैनल, मतलब सुन क्या रहे हैं सुबह उठते, क्वालिटी क्या है? Terror, violence and everything else which is not right. Whatever we watch, read and listen is what we become. जो हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं, वो यहाँ मन पर इंफॉर्मेशन बैठ जाती है और उसी में से थॉट चलेगी।
हम्म,
इसीलिए अलग-अलग शहर, अलग-अलग देश, अलग-अलग इंफॉर्मेशन, अलग-अलग सोच।
हम्म,
लेकिन जब से मीडिया ग्लोबल हो गया, सोशल मीडिया ग्लोबल हो गया, तो हमारे तो पूरी विश्व की इंफॉर्मेशन अपने पास आती है।
हम्म,
तो कहीं भी कुछ हुआ, सुबह-सुबह मैंने पढ़ लिया, सात्विक तो कुछ भरा नहीं और एंगर, टेरर, वायलेंस की इंफॉर्मेशन भर ली, तो सोच कैसी चलेगी उसके बाद?
हम्म, हम्म,
वैसी ही चलेगी। कोई भी एक्सपेरिमेंट करके देखे, ये एक महीने का एक्सपेरिमेंट करते हैं, सुबह-सुबह अखबार और न्यूज़ नहीं पढ़ते
हम्म, हम्म,
और टीवी पे भी न्यूज़ नहीं देखते, and I am sorry but radio पे भी न्यूज़ नहीं सुनते सुबह सुबह। सुबह सुबह दिन की शुरुआत है, खुराक है।
हम्म,
सुबह आधा घंटा कुछ भी चूज करें, लेकिन वो बहुत सात्विक और हाई एनर्जी होनी चाहिए।
हम्म,
Everyone can choose what they want. चाहे आपने कहा हम गुरु ग्रंथ साहिब पढ़ रहे हैं, तो सुबह सुबह कौन सी खुराक डाली अपने अंदर?
हम्म,
किसी ने श्रीमद् भागवत गीता पढ़ी, सुबह सुबह क्या डाला अपने अंदर? और कहाँ तो अखबार पढ़ी, तो सुबह सुबह क्या डाला अपने अंदर?
हम्म,
तो खुराक। ब्रह्मा कुमारीज में हम क्या करते हैं, सुबह एक घंटा सेंटर पे जाते हैं, बाकी तेईस घंटा बाहर दुनिया में है, काम कर रहे हैं, बिजनेस।
हम्म,
सुबह एक घंटा मिलकर ज्ञान स्टडी करते हैं और मेडिटेशन करते हैं, चार्जिंग ऑफ द सोल. ये कर लिया ना, उसको सारा दिन गुस्सा नहीं आएगा।
हम्म,
खुराक की कमी, मन की बीमारी, गुस्सा। खुराक देना शुरू कर दें, सुबह आधा घंटा, रात को सोने से पहले दस मिनट। रात को सोने से पहले न्यूज़ या ऐसी कोई टीवी प्रोग्राम या ऐसा कोई मूवी या ऐसी कोई किताब जो डिस्टर्बिंग थॉट्स क्रिएट करे, रात को सोने से पहले नहीं। लास्ट दस पंद्रह मिनट कुछ बहुत प्योर,
सो उससे मन में शांति रहेगी।
उसका नींद पे असर पड़ेगा ना। आपने अभी शुरू में कहा था रात को नींद नहीं आती, रात को नींद क्यों नहीं आती है?
हम्म, हम्म,
एक तो दिन में सोच अच्छी नहीं चली और फिर सोने से पहले क्या भर लिया अपने अंदर, तो जैसा रात को भरेंगे वही सोच चलेगी रात को, तो फिर मुझे नींद कैसे आएगी? तो आधा घंटा सुबह, दस मिनट रात को सोने से पहले इतना कोई चेंज ले आए और उसके अंदर चेंज आ जाए।
अ, शिवानी जी, आखिर में हमारे सुनने वालों को क्या कहना चाहेंगी ताकि उनकी ज़िंदगी में शांति आ सके, प्यार और मोहब्बत का जो अ, खलूस का माहौल बन सके। बहुत से लोग हैं जो आपसे सुनना चाहते थे आज कि उनके बिखरे हुए रिश्ते ठीक हो जाएं, क्या कहना चाहेंगे?
चाहे आपकी खुशी है, चाहे आपके शरीर की सेहत है, चाहे आपके रिश्ते हैं, सब आपके हाथ में है, कुछ भी बाहर नहीं है, आपके हाथ में है। थोड़ा सा समय हर रोज़ अपना ध्यान रखने के लिए आधा घंटा रोज़ निकालें। It's like your phone.
हम्म।
आज आपका फ़ोन बात करने के लिए भी है, मैसेजेस करने के लिए भी है, ईमेल करने के लिए भी है, फ़ोटो खींचने के लिए भी है, गाने सुनने के लिए, सब कुछ एक फ़ोन करता है। लेकिन उसको चार्ज करेंगे तभी तो वो सब करेगा वो, और उसको चार्ज नहीं किया तो वही फ़ोन कुछ नहीं कर सकता है। इसी तरह मन है, सब कुछ करता है, लेकिन उस मन को ही नहीं चार्ज करते, उसको ही खुराक नहीं देते सुबह सुबह, तो हर चीज़ मुश्किल होने लग गई, रिश्ते मुश्किल होने लग गए, सेहत मुश्किल होने लग गई, सब चीज़ मुश्किल है क्योंकि सुबह सुबह उसको बिना चार्ज किए निकल रहे हैं और वातावरण में वो सब फैल गया है, तो हमारे ऊपर वातावरण के वाइब्रेशन का असर पड़ता है। It's like infection is in the air, emotional. So we really need to charge ourself. Just give half an hour to yourself every day. Meditation सीखें, योगा सीखें, ज्ञान स्टडी करें, बस आधा घंटा मन को चार्ज करें, बाकी साढ़े तेईस घंटे जैसी जीवन, जो मर्जी नहीं, जैसी जीवन आपको चाहिए ना वैसे होगी।
जो मर्जी करो। हम्म।
Happy, healthy and harmony, because it's a result of a charged mind.
जो खुश रहना ये व्यक्ति की चॉइस है,
आपको नहीं लगता?
परिस्थितियां ऐसी हैं।
परिस्थिति पे तो मन की स्थिति आधारित ही नहीं है।
हम्म।
अब जैसे ये दरवाज़ा खुला, कोई अंदर आया, ये मेरे लिए एक परिस्थिति हो सकती है। एक इंटरव्यू करते हुए दरवाज़ा कैसे खुल सकता है, अंदर कैसे कोई आ सकता है, तो मैं इरिटेशन क्रिएट कर दूं। तो उन्होंने नहीं क्रिएट किया मेरे अंदर इरिटेशन, दरवाजे ने नहीं किया, और जो अंदर आए उन्होंने भी नहीं किया, लेकिन उनके अंदर आने से मैंने कैसा सोचा। तो अगर मेरे पास ऑप्शंस क्या है, एक ऑप्शन अंदर कैसे आ गए, पाँच मिनट रुकना चाहिए था, प्रोग्राम, वन ऑप्शन इरिटेशन। दूसरा, मैंने मन तक नहीं रखा, उनको जोर से कह भी दिया, क्या आपको लगता है आपको अंदर आना चाहिए था, और बोलने का तरीका मेरा बहुत अलग अलग था।
क्यों आए हो?
एंड तीसरा, अपने काम से आए, धीरे से दरवाज़ा खोला, अंदर आ गए, बस, and I am happy. So it's not about the situation, you know, every time when we blame the situation we say उनकी वजह से मैं इरिटेट हो गई, मैंने चूज किया, लेकिन उसके लिए सुबह सुबह खुराक खा के आना पड़ेगा।
शिवानी जी, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी स्टूडियो में आने की।
Thank you.
Thank you.
Om Shanti.